हवा की क्वालिटी मापने के लिए विभिन्न देशों में air quality index बनाए गए हैं। ये सूचकांक देश में हवा की गुणवत्ता को मापते हैं और बताते हैं कि हवा में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा निर्धारित मानदंडों से अधिक है या नहीं। Bharat air quality index AQI का उपयोग करता है, जबकि कुछ देश अलग अलग इंडेक्स का इस्तेमाल करते हैं जो हेल्थ और पॉल्यूशन से जुड़ा होता है। आइए समझते हैं ये AQI होता क्या है। भारत में राष्ट्रीय air quality index यानी कि AQI 17 सितंबर 2014 को पर्यावरण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर द्वारा स्वच्छ भारत अभियान के तहत नई दिल्ली में लॉन्च किया गया था। Air quality index आठ प्रदूषकों PM ten, PM two point five, NO two, SO two, CO, O three और PB से बना है, जो कि हवा की गुणवत्ता को मापता है। ये हवा में घुली गैसों की मात्रा और प्रकार को दर्शाता है। साथ ही इस air quality index में हवा की छह कैटेगरी बनाई गई हैं। ये कैटेगरी air quality पर आधारित है, जो अच्छा, संतोषजनक, मध्यम, खराब, बहुत खराब और गंभीर स्थिति को दर्शाती है। दिल्ली जैसे शहरों में वायु प्रदूषण के मुख्य घटक PM 2.5 और PM 10 कण हैं, जो हवा में घुल जाते हैं और लंबे समय तक मौजूद रहते हैं। जब हवा में इन कणों का स्तर बढ़ जाता है तो ये सांस लेने में दिक्कत, आंखों में जलन आदि परेशानियां पैदा करते हैं। अगर AQI level शून्य से पचास के बीच में हो तो उसे अच्छा माना जाता है। इक्यावन से सौ के बीच होने पर संतोषजनक, एक सौ एक से दो सौ पर मध्यम, दो सौ एक से तीन सौ तक खराब, तीन सौ एक से चार सौ के बीच होने पर बहुत खराब तथा चार सौ एक से पाँच सौ या उससे अधिक होने पर गंभीर स्थिति में माना जाता है। लेकिन अगर हम वर्तमान समय की बात करें तो दिल्ली में हवा की क्वालिटी कई बार 500 को पार कर जाती है, जो इसे वर्ल्ड की फोर्थ मोस्ट पोल्यूटेड सिटी बनाता है इन टर्म्स ऑफ AQI। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई सुझाव है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। भविष्य में इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।